Bigg Boss fame Archana Gautam के इन दिनों काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में छाई हुई है। दरअसल एक मामला है जो काफ़ी ज़्यादा गरमाया हुआ है। कांग्रेस के कुछ कार्यकर्ता ने archana Gautam को कांग्रेस कार्यालय के सामने ही archana Gautam के साथ में मारपीट की। उसमें लोग काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज है कि ऐसा क्यों हुआ। इतना ही नहीं, अर्चना के साथ साथ उनके पिताजी के साथ भी मारपीट की गई, जिससे उनके पिताजी को काफ़ी ज़्यादा चोट आई है। अपनी बेटी को बचाते हुए पिता घायल हो गए, लेकिन कोई भी दूसरा व्यक्ति उसकी मदद के लिए नहीं आया। आइए बात करते हैं पूरे मामले की कि क्या है। दरअसल महिला आरक्षण बिल पास होने के बाद में archana Gautam ने दिल्ली में मौजूद होने के कारण अपने दिल्ली कार्यालय पर जाकर बधाई देने की बात सोची। इसके बाद कुछ कार्यकर्ताओं को ये इन्फॉर्मेशन दी गई और वह पहुंच गई कार्यकर्ताओं की इन्फॉर्मेशन देने के बाद में कार्यालय पर, लेकिन archana Gautam को देखते हुए ही गेट को बंद कर दिया गया। इसके बाद archana Gautam ने जब सवाल उठाया तो कुछ महिलाएं आकर उनके ऊपर चढ़ने लगी। उनका कहना था कि तुम हमें बदनाम कर रही हो, ये है तुम महिला के ऊपर धब्बा हो। शायद वो bigboss के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं जिसको वो पॉइंट आउट कर रही थी, क्योंकि bigboss के अंदर अर्चना की इमेज काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई थी। लेकिन ये bigboss के घर का मामला था, लेकिन फिर भी कुछ महिलाओं द्वारा वहाँ पर वो उठाया गया। इसके बाद जब अर्चना है उन्होंने क्लियर करने की कोशिश की, तब वो महिलाएं और ज़्यादा भड़क गई और उनके पीछे पीछे जाने लगी। तब अर्चना के पिताजी उनको संभालते हुए वहाँ से निकालने की कोशिश कर रहे थे, तो गाड़ी के गेट को भी रोक दिया गया, उनको गाड़ी में नहीं बैठने दिया गया और साथ में वो इधर उधर कहीं जाना की कोशिश कर रही थी तो वो भी उनको रोक दिया गया। अर्चना का कहना यह है कि उन्होंने एक होटल में भी जाने की कोशिश की जिसका भी गेट बंद कर दिया गया था। साथ में उनको किसी कार्यालय कर्ता ने ये भी धमकी दिया था कि आप यहाँ से निकल जाओ, नहीं तो और भी लोग आ रहे हैं, भीड़ आ रही है, हो सकता है आपके साथ कुछ भी हो जाए। इतना ही नहीं, महिलाओं ने वहाँ पे अर्चना के साथ मारपीट शुरू कर दी। अर्चना को बताते हुए उनके पिताजी सामने आए तो पिताजी के साथ भी मारपीट शुरू कर दी। जब वो नीचे गिर गए और उनको चोट आ गई तब वो भीड़ थोड़ी सी हटी, क्योंकि वहाँ पर मीडिया भी मौजूद था। इसके बाद में किसी तरीके से अर्चना वहाँ से निकली और जब उन्होंने थाने में जाकर इसकी रिपोर्ट कराने की कोशिश की तो वहाँ पर भी उनको बोला गया कि अगर आप रिपोर्ट कराती है तो आपको तीन दिन के लिए यहाँ पर रुकना होगा, यानी कि दिल्ली में ही रहना पड़ेगा। अर्चना ने कहा कि मुझे वहाँ पर सेफ नहीं लग रहा था दिल्ली में रहना, इसलिए मैं वहाँ से निकल आई। अर्चना ने अपने साथ के ही एक कार्यकर्ता पर Sandeep पर यह आरोप लगाया है कि वो मेरी जाति की वजह से मेरे पीछे इस शुरू से ही पड़े हुए हैं, क्योंकि उन्हें मेरी जाति से प्रॉब्लम है। इसके बाद में जब मुझे टिकट मिला था तो भी उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम थी। हो ना हो कहीं ना कहीं ये मेरे ऊपर हमला जो है वो उन्हीं के द्वारा कराया गया है। यानी कि ये कह सकते हैं कि बिना प्लानिंग के कुछ नहीं हुआ है। शायद अर्चना के खिलाफ कुछ ऐसी प्लानिंग हुई है जिसके बाद में ये जो मारपीट का मामला है गरमाया हुआ है। हालांकि लोगों की इसके लिए दो राय बन गई है। कुछ लोगों का कहना यह है कि bigboss में जो अर्चना ने किया था उसका अंजाम ये हुआ है, लेकिन जो भी है अगर किसी गेम के दौरान ये सब चीज़ें हो रही हैं उसके बाद में अगर बाहर आने के बाद रियल लाइफ में महिलाओं द्वारा किसी महिला को इस तरह टॉर्चर किया जाता है या उनके पिताजी के साथ मारपीट की जाती है तो ये किसी भी तरीके से जायज़ नहीं है। इतना होने के बाद भी अगर किसी पार्टी के कार्यकर्ताओं द्वारा ये बातें की गई है, ये काम किया गया है, उनको निरस्त नहीं किया गया, तो किस चीज़ का बिल, किस चीज़ की औरतों की इज्जत, और जो ये औरतों के लिए बोला जाता है कि हम ये करते हैं वो करते हैं, तो अपने ही कार्य के कार्यकर्ताओं के साथ इस तरह बिहेव करना कौन सा जायज़ और कहाँ से सही है।